बीबीसी दुनिया में आज देखिए, ग़ज़ा में क्यों बसना चाह रहे हैं कुछ इसराइली। इसराइल और हमास जंग के बीच कई इसराइली फिर से ग़ज़ा में बसाना चाहते हैं यहूदी बस्तियाँ। इसराइली सरकार के मंत्री का भी मिला समर्थन। स्वागत है आपका बीबीसी दुनिया में, मैं हूँ विदित मेहरा। कवर स्टोरी में जानेंगे क्या है इन इसराइलियों की योजना, लेकिन पहले हेडलाइंस। थाईलैंड की संसद के निचले सदन में पारित हुआ विवाह समानता विधेयक। सेम सेक्स मैरिज को कानूनी मान्यता देने वाला साउथ ईस्ट एशिया का पहला देश बन सकता है थाईलैंड, मगर अभी सेनेट और राजा की अनुमति मिलना है बाकी। चीन के राष्ट्रपति शी जिनपिंग ने अमेरिकी कारोबारियों से की मुलाकात, विदेशी कंपनियों को फिर से लुभाने की कोशिश कर रहा है चीन। संयुक्त राष्ट्र ने एक जाँच में पाया म्यांमार की सेना ने 2017 में रोहिंग्या अल्पसंख्यकों के खिलाफ चलाया था हेट स्पीच भरा अभियान। यूएन के जांचकर्ताओं ने कहा फेसबुक पोस्ट का सेना से संबंध होने के हैं सबूत। इनमें से कुछ अहम खबरों की चर्चा आज बीबीसी दुनिया में। कब्जे वाले वेस्ट बैंक और पूर्वी यरूशलेम में बड़े पैमाने पर ऐसी बस्तियाँ बसाई गई हैं जिन्हें संयुक्त राष्ट्र अवैध बताता है। अब कुछ इसराइली चाहते हैं कि ऐसी ही बस्तियाँ ग़ज़ा में बसाई जाएँ जहाँ रहने वाले फ़लस्तीनी सुरक्षित इलाकों की ओर पलायन कर गए हैं। उनकी इस मांग की बात आज कवर स्टोरी में। हमास से जारी जंग के बीच इसराइल में कई धुर दक्षिणपंथी लोग ग़ज़ा में फिर से यहूदी बस्ती बसाने की मांग कर रहे हैं। साल 2005 तक ग़ज़ा में इसराइली बस्तियाँ हुआ करती थी। एक मशहूर सेटलर ने बीबीसी से कहा है कि उनके 500 रिश्तेदार किसी भी तरह ग़ज़ा में बसने को तैयार हैं। वेस्ट बैंक और पूर्वी यरूशलेम में करीब सात लाख यहूदी सेटलर्स रहते हैं। अंतर्राष्ट्रीय कानूनों के तहत इन बस्तियों को अवैध माना जाता है, लेकिन इसराइल इस बात से सहमत नहीं है। देखिए वेस्ट बैंक से बीबीसी संवाददाता ऑर्ला गुएरिन की रिपोर्ट।
वेस्ट बैंक की पहाड़ियों पर मौजूद फलस्तीनी ज़मीन पर दशकों से अवैध इसराइली सेटलर्स का कब्जा है। संयुक्त राष्ट्र के अनुसार यहाँ बसे ये लोग शांति की राह में रोड़ा हैं। लेकिन अब कई इसराइली धुर दक्षिणपंथी चाहते हैं कि इस तरह की बस्तियाँ ग़ज़ा में भी बसाई जाएँ, जैसे कि यहूदा शिमोन, जिन्होंने वेस्ट बैंक के सेटलर्स वाले इस इलाके में दस बच्चों को पाल पोसकर बड़ा किया है। वो पहले ग़ज़ा में रह चुके हैं और उनका कहना है कि भगवान ने उन्हें वापसी करने का अधिकार दिया है। क्या आप वापस जाना चाहते हैं? क्या आपको लगता है कि और लोग भी वापस जाएँगे?
To do it.
It's part of Israel.
हाँ, हमें ये करना चाहिए। ये इसराइल का हिस्सा है।
The God.
ये ज़मीन हमें भगवान ने दी है और आप भगवान के पास जाकर ये नहीं कह सकते कि ठीक है, आपने हमें ये ज़मीन दी और हम इसे दूसरों को दे रहे हैं।
People. No.
These are the
Gaza में ये वो 21 बस्तियाँ हैं जिन्हें साल 2005 में ढहा दिया गया था।
2005.
लेकिन डेनियला वीस एक नया ग़ज़ा बनाना चाहती हैं, उन 20 लाख फ़लस्तीनियों के बिना जो वहाँ रहते हैं। 78 साल की इस महिला को इसराइली सेटलर मूवमेंट की मुखिया कहा जाता है।
Gaza,
Gaza में रहने वाले अरब ग़ज़ा में नहीं रहेंगे। कौन रहेगा? यहूदी रहेंगे। अफ्रीका बड़ा है, कनाडा बड़ा है, दुनिया ग़ज़ा के लोगों को रख सकती है, लेकिन हम ये कैसे करेंगे? इसे बढ़ावा देकर।
how we do it? We encourage it.
Palestinians
तो आप कह रही हैं कि जो फ़लस्तीनी ग़ज़ा में रहना चाहते हैं उन्हें जबरन हटा देना चाहिए,
go.
Palestinians
Gaza के अच्छे फ़लस्तीनियों को इस लायक बनाया जाएगा। मैं नहीं कह रही कि ऐसा जबरन किया जाए, मैं कह रही हूँ कि उन्हें जाने लायक बनाया जाए क्योंकि वो जाना चाहते हैं। नहीं नहीं, वो जाना चाहते हैं, अरब जाना चाहते हैं।
to go.
If they don't want to.
No, no, no.
और अगर वो नहीं जाना चाहें तो क्या होगा?
The normal
आम लोग नरक में नहीं रहना चाहते।
live in hell.
आप जैसी बात कर रही हैं उससे तो ये नस्लीय जनसंहार की योजना लग रही है।
आप इसे नस्लीय जनसंहार कह सकती हैं, रिफ्यूजी कह सकती हैं, जो चाहे कहें। आप इसे जनसंहार कहें, रंगभेद कहें, जो परिभाषा चुननी हो चुनें। मैंने ये रास्ता इसराइल को बचाने के लिए चुना है।
Way to protect the state of Israel.
और ग़ज़ा में वापसी की वकालत इसराइल के धुर दक्षिणपंथी मंत्री इचेमार बेन गिवीर भी कर रहे हैं। वो खुद एक सेटलर हैं। वो करीब एक दर्जन मंत्रियों के साथ एक ऐसी कॉन्फ्रेंस में शामिल हुए जिसका विषय था बस्तियां बसाना सुरक्षा सुनिश्चित करने का जरिया है। ये समय है घर वापसी का, इसराइल की धरती पर लौटने का। ज़्यादातर इसराइली ग़ज़ा में वापसी के विरोध में हैं, लेकिन पिछले साल 7 अक्टूबर को हुए हमास के हमले के बाद से इसे लेकर खुलकर बात हो रही है। और कुछ लोगों की नज़रें ग़ज़ा में तबाही के बीच वहां के रियल एस्टेट पर है, जहां करीब बत्तीस हजार फ़लस्तीनी मारे जा चुके हैं और आंकड़ा बढ़ता ही जा रहा है।
तेल अवीव में मेरे कुछ दोस्त हैं जो मुझसे कह रहे हैं कि ग़ज़ा के तट के पास मेरे लिए प्लॉट रखना मत भूलना, क्योंकि वहाँ का तट बेहद खूबसूरत है, सुनहरी रेत के साथ सुंदर जगह।
लेकिन छह महीनों से जारी लगातार बमबारी के बाद ये तट खूबसूरत नहीं रहा। यहूदी सेटलर शायद ग़ज़ा के बीच पर नहीं पहुंच पाए, लेकिन ग़ज़ा का एक बड़ा हिस्सा पहले ही तबाह किया जा चुका है।
इस बीच ग़ज़ा में बीती रात इसराइल की ओर से भारी बमबारी किए जाने की खबरें आई हैं। साफ है कि यूएन में पारित संघर्ष विराम के प्रस्ताव का जमीन पर कोई असर नहीं दिख रहा। वहीं ग़ज़ा में मानवीय संकट भी गहराता जा रहा है। उत्तरी ग़ज़ा में अकाल का खतरा बना हुआ है। अमेरिका ने कहा है कि वो फ़लस्तीनी इलाकों में राहत सामग्री गिराना जारी रखेगा, लेकिन ग़ज़ा में हमास प्रशासन ने बताया है कि राहत सामग्री बटोरने की कोशिश कर रहे 18 फ़लस्तीनी मारे गए हैं। वीडियो में कुछ लोग समंदर से राहत सामग्री बटोरने की कोशिश में डूबते हुए नजर आ रहे हैं। बाकी लोग भगदड़ में मारे गए। दिक्कत सिर्फ खाने पीने की चीज़ों की ही नहीं, ग़ज़ा में इलाज मिलना भी बहुत मुश्किल हो गया है। ग़ज़ा में पहले ब्रिटिश फील्ड हॉस्पिटल ने काम करना भी शुरू कर दिया है। यूके मेड नाम के एक सहायता संगठन ने इस अस्थायी हॉस्पिटल को स्थापित किया है। इस संगठन की सर्जिकल टीम पहले से ग़ज़ा में काम कर रहे इकलौते अस्पताल अल अक्सा हॉस्पिटल में सेवाएं दे रही है। यरूशलेम से बीबीसी संवाददाता ऑर्ला गुएरिन की ये रिपोर्ट।
अफरा तफरी के बीच स्ट्रेचर पर ले जाए जा रहे ये हैं 12 साल के अनास, ग़ज़ा में इसराइली हमले के शिकार। उन्हें अल अक्सा अस्पताल में सर्जरी के लिए लाया जा रहा है। पास ही यूके मेड की टीम खड़ी है।
So we got the patient.
हमारे पास एक मरीज़ है जिसकी हड्डी में फ्रैक्चर है। बहुत बहादुर लड़का है। तो चलते हैं।
Let's go.
أنا اسمي أنس إبراهيم.
अनास कहते हैं कि बम उस वक्त गिरा जब वो पड़ोस में खेल रहे थे। वो घायल हो गए और उनकी माँ और उनका छह महीने का भाई, ये दोनों मारे गए।
اتصابت.
वो अल्लाह से उनके लिए दुआ कर रहे हैं।
الله يرحمهم.
सर्जरी अच्छे से हुई। अब तक ये टीम इस अस्पताल में ऐसे सैकड़ों ऑपरेशन कर चुकी है।
I've worked in many war zones over the
पिछले नौ सालों में हमने कई जंगों के बीच काम किया है और इस जंग में गंभीर चोटों से जूझ रहे बच्चों और घायलों की संख्या ने हमें चौंकाया है। बच्चों को ऐसी चोटें भी आई हैं जिनका असर ताउम्र उन पर रहेगा।
injuries.
ग़ज़ा के अस्पताल घायलों को संभाल नहीं पा रहे और कई बार उन पर इसराइली हमले भी होते हैं। ऐसे में ब्रितानी टीम रफा के उत्तर में रेगिस्तान के बीच एक फील्ड अस्पताल बना रही है। जब उनके फील्ड हॉस्पिटल को सीमा पर रोक दिया गया तो उन्होंने तबाह हुई इमारतों से लकड़ियां और सामान उठाकर यहाँ काम शुरू कर दिया।
It took a lot of negotiation to get land.
ज़मीन लेने और सीमा से सामान लाने के लिए बहुत मशक्कत करनी पड़ी। स्टाफ तलाशना भी मुश्किल था। संपर्क साधना भी आसान काम नहीं है, क्योंकि ना फ़ोन काम करते हैं और ना ही इंटरनेट। लोगों की जान बचाने वाले कामों के लिए इस तरह इंतज़ाम करना पड़ा।
एक दिन में लगभग सौ मरीज उनके पास आते हैं। आने वाले समय में ये संख्या दोगुनी हो सकती है। डॉक्टर इसके लिए तैयार हैं और वो मामूली बीमारियों से लेकर गोली के घाव तक इन सब का इलाज कर पाएँगे। और अगर रफा में इसराइल ज़मीनी हमला करता है, जिसकी वो धमकी दे रहा है, तब इस फील्ड हॉस्पिटल की अहमियत और बढ़ जाएगी।
कुछ देर पहले इसराइली प्रधानमंत्री बेन्यामिन नेतन्याहू ने कहा कि उन्होंने अमेरिका के साथ बैठक इसलिए रद्द की ताकि हमास को संदेश दे सकें कि इसराइल पर अंतर्राष्ट्रीय दबाव का कोई असर नहीं पड़ने वाला। यूक्रेन के खारकिएव शहर के अधिकारियों ने कहा है कि रूस के गाइडेड बम एक स्कूल और रिहायशी इलाके में गिरने से एक शख्स की मौत हो गई है और 16 लोग जख्मी हो गए हैं। इस बीच बीबीसी की एक नई डॉक्यूमेंट्री में फ्रंटलाइन पर चल रही जंग का कड़वा सच सामने आया है। इस डॉक्यूमेंट्री में यूक्रेन की एक टुकड़ी देश के पूर्व में मौजूद कुपियांस्क जंगल में एक रेलवे लाइन की सुरक्षा कर रही थी। अगर रूसी सेना ने इस रेलवे लाइन पर कब्जा कर लिया तो वो इसे बड़े शहर खारकिएव पर हमले करने के लिए इस्तेमाल कर सकती है। कमांडर वोवान की अगुवाई में लड़ रहे यूक्रेनी सैनिकों के शरीर पर लगे कैमरे जंग के मोर्चे पर उनकी जिंदगी और अनुभवों को कैद कर रहे थे। डॉक्यूमेंट्री से बनाई गई इस रिपोर्ट के कुछ हिस्से आपको परेशान कर सकते हैं।
Бігом. Пішов назад бігом, бо тут уже. Уже сука, наводи, поняв? Давай, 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 вон. Ну не туди, йди.
फ्रंट लाइन पर मौजूद यूक्रेनी सैनिकों पर बीबीसी ने डॉक्यूमेंट्री बनाई है। यूक्रेनी सैनिकों ने कुप्यांस्क के जंगल में इस रेलवे लाइन की सुरक्षा के अपने मिशन को फिल्माया है।
Їх майже зовсім зовсім не видно. Тут навіть ось при підході він підійшов на 30 метрів, ти його тупо не бачиш. Ага. Опа! Присідай. Попало? Куда попало? Дай я руку засуну. Пальці дірвало. Як ти так неаккуратно?
Зараз більш така війна дронів почалась, артилерії.
Я знаю, є у мене участок дороги, куди вони нікуди не сховаються. Ну, чому ми маємо їх жаліти, якщо вони нас не жаліють? Вони ж не відчувають якоїсь там жалості віднос до наших.
अमेरिका के बाल्टिमोर में उन छह मजदूरों की तलाश का काम बंद कर दिया गया है जो हादसे के वक्त पुल की मरम्मत कर रहे थे। अब उनके शवों को तलाशने का अभियान चलाया जा रहा है। मंगलवार सुबह फ्रांसिस स्कॉट की ब्रिज एक कार्गो शिप के टकराने के बाद नदी में समा गया था। और जानकारी दे रहे हैं बाल्टिमोर से बीबीसी संवाददाता विल वर्नन।
लापता लोगों की तलाश जारी है। इमरजेंसी सर्विसेज दिन भर उन छह कंस्ट्रक्शन वर्कर को ढूंढती रही जो पुल ढहते समय उस पर मौजूद थे, लेकिन उन्हें बचाने का अभियान नाकाम रहा।
हमने पूरी मेहनत की, मगर ढूँढने में लगे समय और पानी के तापमान को देखते हुए अभी हमें नहीं लगता कि ये लोग ज़िंदा मिल सकते हैं।
ये तलाशी के लिए एक बड़ा इलाका है और बचाव कार्य में ठंडा मौसम और पानी में मौजूद मलबा रुकावट पैदा कर रहा था।
The search and rescue mission that was going on just behind me,
मेरे पीछे जो तलाशी और बचाव अभियान चल रहा था उसे रोक दिया गया है। अब शवों को ढूँढने का काम शुरू होगा। अब जांचकर्ताओं की कोशिश होगी कि वो पता लगाएँ कि आखिर ये हादसा हुआ कैसे।
this tragic accident could have happened.
जांचकर्ता जहाज़ के रिकॉर्डिंग डिवाइस की जांच करना चाहते हैं। ये विमानों के ब्लैक बॉक्स की तरह होता है। पुल से टकराने से ठीक पहले इस जहाज़ में पावर को लेकर दिक्कत आ गई थी।
Hold all traffic on the Key Bridge. Uh, there's a ship approaching has just lost their steering.
इस रिकॉर्डिंग में सुना जा सकता है कि पुलिस पुल को खाली करवाने का भरसक प्रयास कर रही थी।
C13 dispatch, the whole bridge just fell down. Start, start, whoever, everybody. The whole bridge just collapsed.
स्थानीय पहचान के प्रतीक इस पुल के गिरने से शहर के लोग सदमे में हैं।
ये बहुत बड़ा झटका था, यकीन ही नहीं होता। हमने वीडियो देखा, पहले हमें लगा कि नकली है क्योंकि ऐसा कैसे हो सकता है। ये हमारे समुदाय के लिए पहचान की तरह था। ये वाकई एक झटका है।
बीती रात बाल्टिमोर के चर्च में सदमे और उदासी का माहौल था। जान गंवाने वालों के दोस्त और रिश्तेदार प्रार्थना के लिए जुटे थे।
यूरोप के centre for particle research CERN के वैज्ञानिकों ने 100 मिलियन पाउंड के एक प्रयोग को मंजूरी दी है। इस प्रयोग से उन पार्टिकल्स के अस्तित्व पर मोहर लग सकती है जिनके बारे में अब तक कुछ पता नहीं लगाया जा सका है। दरअसल वो उन पार्टिकल्स के बारे में पता लगाना चाहते हैं जिन्हें गोस्ट पार्टिकल कहा जाता है। शोधकर्ता मानते हैं ब्रह्मांड जिन कणों से मिलकर बना है उनमें से पचानवे प्रतिशत के बारे में अब भी कोई नहीं जानता। देखिए बीबीसी संवाददाता पल्लव घोष की ये दिलचस्प रिपोर्ट।
हमारे आसपास की दुनिया बहुत ही छोटे छोटे कणों से बनी है, जो एक परमाणु से भी छोटे हैं। उनके आपस में जुड़ने से हर वो चीज बनी है जो धरती और अंतरिक्ष में दिखाई देती है। लेकिन हाल ही में वैज्ञानिकों को पता चला कि जिन छोटे छोटे कणों के बारे में हमारे पास जानकारी है, उनसे ब्रह्मांड का सिर्फ़ पाँच प्रतिशत हिस्सा ही बना है। कुछ वैज्ञानिकों को लगता है कि ऐसे घोस्ट पार्टिकल भी हो सकते हैं जिनका सामान्य उपकरणों से पता नहीं लगाया जा सकता।
अगर हम इन गेस्ट पार्टिकल्स का पता लगा सकें तो ये सचमुच फंडामेंटल साइंस की हमारी समझ को बदल कर रख देगा। हमें ये समझने में मदद मिल सकती है कि ब्रह्मांड जैसा है वो वैसा क्यों है, मिसिंग मैटर क्या है, या इनमें से कुछ चीजें कैसे बनी और हम इंसान यहाँ आखिर क्यों हैं।
शोधकर्ता स्विस फ्रांसीसी सीमा पर लार्ज हैड्रॉन कोलाइडर में ब्रह्मांड के लापता पंचानवे फ़ीसदी हिस्से को तलाशने की कोशिश कर रहे हैं। वो परमाणुओं के अंदरूनी हिस्सों की पहले की तुलना में कहीं ज़्यादा ज़ोर से टक्कर करवा रहे हैं, लेकिन अब तक उन्हें कोई कामयाबी नहीं मिल पाई है।
All attention was given
पिछले कुछ दशकों में लार्ज हैड्रॉन कोलाइडर पर सारा ध्यान दिया गया और दूसरी संभावनाओं को कहीं ना कहीं भुला दिया गया। और फिर हमने अपने प्रयोग को लेकर प्रस्ताव दिया। इससे हमें विश्वास हुआ कि हमारे कामयाब होने की संभावना बहुत ज़्यादा है।
for success are really big.
गोस्ट पार्टिकल दिखना बहुत ही दुर्लभ है, इसलिए शोधकर्ता एक बिल्कुल नया उपकरण बना रहे हैं ताकि घोस्ट पार्टिकल मिलने की संभावना बढ़ जाए।
The ghost particles appear extremely rarely. So to increase the chance of spotting one, researchers are building a brand new instrument.
आमतौर पर पार्टिकल एक्सीलेटर्स में कई पार्टिकल्स की एक दूसरे से टक्कर करवाई जाती है, लेकिन अरबों पार्टिकल्स में से कोई एक दूसरे से टकराता है।
Normally, in particle accelerators, bunches of particles are set on a collision course, but only one in a billion hit each other. The new instrument crashes them against a block of material, so they all get smashed into tiny bits.
लेकिन नए उपकरण में एक तरफ़ दीवार सी होती है जिससे जाकर वो टकराते हैं, जिससे वो सभी छोटे-छोटे टुकड़ों में टूट जाते हैं।
This greatly increases the chances of creating ghost particles.
इससे घोस्ट पार्टिकल बनने की संभावना बहुत ज़्यादा बढ़ जाती है। मिसिंग पार्टिकल्स की खोज इस बात पर रोशनी डालेगी कि असल में ब्रह्मांड की प्रकृति क्या है और उनका पता लगाना फिजिक्स में अब तक की सबसे बड़ी कामयाबी में से एक होगा।
और बीबीसी दुनिया में आज बस इतना ही।